क्या नंदिनी करेगी कांग्रेस का बेड़ा पार या अमूल के जरिए बीजेपी कर्नाटक की सत्ता में दोबारा से वापसी करेगी और कर्नाटक की राजनीति दूध पर आकर के क्यों अटक गई है? नमस्कार, मेरा नाम है NAVEEN KUMAR NANDAN और आप देख रहे हैं NATIONAL DASTAK। कर्नाटक में चुनाव होना है। बताया जाता है कि बीजेपी की स्थिति वहां पर बहुत ठीक नहीं है। कांग्रेस पार्टी जोर लगा रही है और तमाम राजनीतिक पंडित कह रहे हैं इस बार वहां पर त्रिकोणीय मुकाबला होने जा रहा है। भारतीय जनता पार्टी घबरा गई है, लेकिन खबर ये नहीं है। खबर ये है कि कर्नाटक की राजनीति अब दूध पर आकर के टिक गई है। मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूं क्योंकि कर्नाटक की कंपनी है, उसका नाम नंदिनी है, जो वहां पर दूध बेचने का काम करती है। कर्नाटक में अमूल दूध नहीं चलता। 5 अप्रैल को अमूल के द्वारा एक ट्वीट किया जा रहा है। मैं उस ट्वीट को आपकी स्क्रीन पर दिखा रहा हूं। अमूल ने ट्वीट किया है, the Amul family is bringing in some Taaza into Bengaluru city, more updates coming soon. यानी वहां पर दूध और दही का व्यापार करने के लिए अब अमूल कंपनी लगातार कोशिश कर रही है। जो देश के गृह मंत्री हैं अमित शाह का बयान भी सामने आया था। कांग्रेस पार्टी लगातार ट्रेंड चलवा रही है। मैं आपको डीएनए इंडिया की एक खबर दिखा रहा हूं, आप इस खबर को देखिए। अमूल वर्सेस नंदिनी राव, कर्नाटक में अमूल दूध पर क्यों हुआ विवाद, अमूल गो बैक और सेव नंदिनी के नारे क्यों लगाए जा रहे हैं। आगे लिखता है डीएनए हिंदी, कर्नाटक में दूध मैन्युफैक्चरिंग कंपनी अमूल की एंट्री होने वाली है। राज्य का एक बड़ा तबका अमूल के आने का विरोध कर रहा है। अब अमूल ने नए विज्ञापनों पर राज्य में हंगामा बरपा है। ट्विटर पर गो बैक अमूल और सेव नंदिनी जैसे हैशटैग ट्रेंड चलाए जा रहे हैं। सोशल मीडिया पर लोगों का दावा है कि अमूल डेयरी की एंट्री से स्थानीय ब्रांड और किसान तबाह हो सकते हैं। अमूल पर अब राज्य में हंगामा बढ़ता है। अपोजिशन नेताओं ने बीजेपी सरकार पर निशाना साधा और अपोजिशन की अपील है कि लोग अमूल के खिलाफ आगे आएं और स्थानीय किसानों के साथ खड़े हो जाएं। कर्नाटक में स्थानीय मिल्क प्रोडक्शन कंपनियों का बोलबाला है। कर्नाटक का सबसे ज्यादा बिकने वाला जो ब्रांड है वो नंदिनी है, जिसका स्वामित्व कर्नाटक फिल्म फेडरेशन के पास है। कर्नाटक इसमें इस साल होने वाले विधानसभा चुनाव की तैयारियों में जुटा हुआ है। राजनीतिक रूप से गर्म माहौल के बीच अमूल और नंदिनी के बीच प्रतिस्पर्धा पर अमित शाह ने जो भी जो कुछ कहा था उससे अब पूरा हंगामा हो रहा है। और जो किसान हैं कर्नाटक के, वे लोग काफी नाराज दिखाई दे रहे हैं। और वहीं कांग्रेस पार्टी के द्वारा कर्नाटक में आंदोलन किया जा रहा है, विरोध प्रदर्शन किया जा रहा है और कहा जा रहा है गो बैक अमूल। अमूल की एंट्री यहां पर पूरी तरीके से बैन है। कांग्रेस पार्टी का साफ कहना, देखिए नंदिनी यहाँ की लोकल ब्रांड है और जब अमूल आ जाएगा तो लोगों को नुकसान होगा, किसानों को नुकसान होगा, किसान अपने दूध को लेकर के कहाँ जाएंगे। और नंदिनी का दावा है कम दाम में वे लोग अच्छा सामान, अच्छा दूध और दही देने का काम कर रहे हैं। और अमूल का अपना अलग ही राग है, अमूल अलग तरीके से अपना राग अलाप रहा है। दैनिक भास्कर की खबर मैं आपको दिखा रहा हूं, देखिए नंदिनी दूध उनतालीस रुपए लीटर, जबकि अमूल का दूध बावन रुपए लीटर है। और अमूल जो है काफी महंगा दूध है, नंदिनी जो है काफी सस्ता है। वहीं एबीपी न्यूज लिखता है, एबीपी न्यूज लिख रहा है कर्नाटक विधानसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान हो चुका है और अब बीजेपी कांग्रेस समेत तमाम दल अपनी बात पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं। तारीखों के ऐलान के बाद हर पार्टी के लिए, खास तौर पर सत्ताधारी पार्टी के लिए राज्य में हुई हर घटना काफी अहम हो जाती है, क्योंकि पता होगा आपको कर्नाटक में बीजेपी की सरकार, डबल इंजन की सरकार है, वहां के मुख्यमंत्री बसवराज बोम्मई साहब हैं। क्योंकि आपने देखा था तमाम विवाद जो है कर्नाटक से शुरू हुए थे, वो चाहे हिजाब विवाद हो या हिंदू मुसलमान की जब बात होती है तो कहा जाता है कि ये सारे मुद्दे जो है कर्नाटक से ही शुरू किए जाते हैं। क्या है पूरा मामला, देखिए एबीपी न्यूज लिखता है। अब आपको पहले बता देते हैं कि अमूल दूध को लेकर कर्नाटक में इतना विवाद क्यों हो रहा है। दरअसल अमूल की तरफ से 5 अप्रैल को एक ट्वीट किया गया जिसे लेकर देखते ही देखते विवाद खड़ा हो गया। इस ट्वीट में अमूल ने बताया कि वो बेंगलुरु में अपने ब्रांड को लॉन्च करने जा रहा है। अमूल की तरफ से ट्वीट किया गया, दूध और दही के साथ फ्रेशनेस की एक नई लहर बेंगलुरु आ रही है, ज्यादा जानकारी बहुत जल्द ही हम लोग शेयर करेंगे। अब पूरी जो राजनीति है इसी पर गर्माती हुई दिखाई दे रही है, दूध पर राजनीति की जा रही है, क्योंकि अमूल कई बार विवादों में रहा है अपने पैकेजिंग को लेकर के। तमाम इसके जो फोटोज हैं, तमाम जो जानकारियां हैं, आपको सोशल मीडिया पर, आपको वेबसाइट्स पर इसकी जानकारी मिल जाएगी। और अब लगातार गो बैक के नारे कर्नाटक में लगाए जा रहे हैं। बीजेपी गो बैक नहीं, अमूल दूध गो बैक, सेव नंदिनी।
नंदिनी को बचा लीजिए और अमूल के जो प्रोडक्ट्स हैं आप लोग उनका बहिष्कार करने का काम कीजिए। और भारतीय जनता पार्टी का अलग रुख है, कांग्रेस पार्टी का अपना अलग रुख है। कांग्रेस पार्टी नंदिनी के समर्थन में है तो ही माना जा रहा है भारतीय जनता पार्टी अमूल के समर्थन में है। आप लोग किसके समर्थन में हैं? आप लोग अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। नंदिनी जो है कर्नाटक का लोकल है और वहीं जो अमूल है, अमूल गुजरात की कंपनी है जो लगातार पूरे देश में अपने सामान को, प्रोडक्ट्स को, दूध दही को बेचने का काम कर रही है। आपकी राय महत्वपूर्ण है, आप लोग हमें जरूर बताइएगा। धन्यवाद।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।